हेलो गाइज, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं इमरान गाइज, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल और एक प्यारे से व्लॉग में। भाई आपको थंबनेल देखकर पता चल गया होगा कि मैं आज आपको क्या दिखाने वाला हूं। आज मैं आपको लेकर जा रहा हूं भाई जहां पे हमारे अल्लाह के प्यारे नौ नबियों की क़ब्र मुबारक है और वो एक गाँव में है जिसका नाम है ब्रास, और वो ब्रास गाँव Punjab में पड़ता है, जो कि Punjab में एक शहर है sirhind, उसका मतलब गाँव है और sirhind उसका डिस्ट्रिक्ट है। और गाइस बिना देरी के पहुँचते हैं उस जगह पे। भाई मैं उस जगह से लगभग पाँच किलोमीटर दूर हूँ, मतलब उस जगह से पहले हूँ पाँच किलोमीटर। और ये बात भाई पता चली थी मुझे लुधियाना में। आपने पिछले व्लॉग में देखा होगा कि मैं लुधियाना में था, एक मस्जिद में रुका हुआ था और उस मस्जिद में आई हुई थी जमात। तो जमात ने मेरे से पूछा कि तुम क्या करते हो, मैंने बताया कि मैं यूट्यूब पे वीडियो बनाता हूँ और ऐसे ही घूमता हूँ। तो उन्होंने बताया कि वहाँ पे जाओ और वहाँ पे भाई नबियों की कब्रें हैं, कब्रें मुबारक है, वहाँ पे जाके एक बार देखो और अगर मन करेगा तो वीडियो भी बनाना। तो मैं भाई वहाँ पे आ गया, लुधियाना से बहुत जल्दी निकल के यहाँ आ गया और यहाँ से बस पाँच किलोमीटर बचा हुआ है। तो अभी यहाँ से हम लोग लिफ्ट लेके पहुँच जाएंगे, बाकी मैं आपको मिलता हूँ वहाँ पे। तो गाइज़ अभी मैं एक सुनसान सड़क से जा रहा हूँ जहाँ पे भाई कुछ भी मतलब गाड़ियाँ नहीं आ रही हैं और यहाँ का नज़ारा देख लो कितना प्यारा है और कितनी शांति है भाई। यहाँ से अभी होके मैं जाऊँगा। जब गाइस जमात वालों ने मुझे बताया कि यहाँ पे इस गांव में भाई नौ नबियों की कब्रें हैं, तो मुझे एक टाइम के लिए यकीन ही नहीं हुआ, क्योंकि बहुत से लोगों को ये नहीं पता है। लेकिन जब मैंने गूगल पे सर्च किया, यूट्यूब पे देखा, तो मैंने देखा कि ये बात सही है और मैं यहाँ आने के लिए लुधियाना से तुरंत निकल गया और उसके बाद यहाँ तक पहुँच भी गया। बस पाँच किलोमीटर और बचा है। अभी चलते हैं वहाँ पे, देखते हैं और कहाँ तक सच है कहाँ तक झूठ है वो भी आपको दिखाते हैं। सब कुछ नज़ारा वहीं पर दिखाएंगे भाई। तो गाइज़ अभी मैं उस जगह पर आ गया हूँ जहाँ पे भाई मतलब नबियों की कब्रें हैं, वो पाक जगह पे। और ये है सामने का नज़ारा, ऊपर एक मस्जिद है और यहाँ पे मदरसा भी चलता है। तो अभी मैं आपको वहाँ पर लेकर चल रहा हूँ। ये सीढ़ियों से जाना पड़ेगा और सीधा सीधा जाएंगे तो मस्जिद पड़ेगी और जो कब्रें हैं वो यहाँ से जाना पड़ेगा। यहाँ से देखो सीढ़ियाँ बनाई गई हैं, यहाँ से चलते हैं और देखते हैं। जो कब्र है वो भाई काफ़ी मतलब ऊपर बनाई गई है, ये मतलब ज़मीन ही कुछ ऊपर है। मैं आपको दिखाता हूँ पूरा अच्छे से। यहाँ पे देखो साफ साफ लिखा हुआ है अरबी में, आप लोग पढ़ लेना। और यहाँ पे एक अंकल जी साफ़ सफाई कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम अंकल जी। अभी भाई मैं इस जगह पे आ गया हूँ जहाँ पे ये कब्रें हैं और ये कब्रें आप लोग देख सकते हो कितनी बड़ी बड़ी और कितनी लंबी लंबी है। और लोग बताते हैं भाई कि ये कब्रें हैं लगभग 20 से 22 22 फीट की, जो कि बहुत ही बड़ी बड़ी कब्रें हैं। और यहाँ पे कुल नौ कब्रें हैं। मैं आपको दिखाता हूँ एक एक करके। पहले मैं आपको सभी चीज़ें दिखा देता हूँ।
ये देखो, ये है पहला और ये दूसरा और ये तीसरा, ये है भाई चौथा कब्र। और मैं आपको और भी दिखाता हूँ। और इतनी लंबी लंबी कब्रें, मेरे को तो यकीन नहीं हो रहा है भाई। एक कब्र यहाँ पे है, पाँच, और ये छठी, और दो कब्र यहाँ पे है। और एक अंकल जी यहाँ पे साफ़ सफाई कर रहे हैं। ये देखो, दो कब्रें यहाँ पे हैं, ये सातवीं और ये आठवीं, और एक यहाँ पे है। ये है भाई नौवीं कब्र। और ये थोड़ी छोटी है, उनसे थोड़ी छोटी है, लेकिन उससे थोड़ी चौड़ी है। ये आप लोग देख सकते हो। ये देखो, ये जो कब्रें हैं भाई, ये जो अभी आपने वीडियो में देखा, ये लगभग पाँच हज़ार से छः हज़ार साल पुरानी है। और ये मतलब बहुत ही पुरानी कब्र है जो कि मतलब मैं आपको लेकर आया हूँ जहाँ पे ये गांव का नाम है ब्रास। और एक बात है, इन कब्रों पे ना किसी पे नाम नहीं है कि मतलब नाम लिखा हुआ है कि ये नाम है और इनकी कब्र है। बस इतना पता है कि ये नबियों की कब्र है। और इसको भाई बताया था एक मतलब बहुत बड़े अल्लाह के वली थे मुजद्दिद अल फ़सानी, उन्होंने बताया था कि मतलब यहाँ पे नबियों की कब्रें हैं। वो बहुत बड़े अल्लाह के वली थे, वो यहाँ पर आए थे। और यहाँ पर भाई पीछे एक मस्जिद है, मैं आपको अगर यहाँ से दिखेगा तो दिखाता हूँ। वो मस्जिद है वहाँ पे देखो ऊपर, वो मतलब उस पर अभी कुछ काम चल रहा है शायद, और मीनार उसका बन रहा है। वहाँ पे उन्होंने नमाज़ अदा की थी और उनको यहाँ पर नूर के आसार दिखे थे, तो उन्होंने बताया था कि मतलब यहाँ पर नबियों की, अल्लाह के पैगंबर की मतलब कब्रें हैं। उसके बाद इस जगह को भाई चारों तरफ से मतलब बाउंड्री से घेर दिया गया और यहाँ पे मतलब कब्रों को अच्छे से बनाया गया। इन कब्रों को देखकर भाई ऐसा लगता है कि सच में ये कब्रें बहुत हज़ार साल पुरानी है, क्योंकि मतलब आपके सामने एक जीता जागता सबूत है। आप लोग फ़िरौन को देख लो भाई, ये जो इतनी लंबी लंबी कब्रें हैं ये सिर्फ नबियों की ही हो सकती हैं, क्योंकि मतलब फ़िरौन भी नबियों के ज़माने का है। और फ़िरौन एक मतलब जीता जागता सबूत है जो कि अल्लाह ताला ने अल्लाह की मर्ज़ी से भाई उसकी मतलब बॉडी वैसे ही बनी है और पड़ी है इजिप्ट में। तो आप लोग उससे अंदाज़ा लगा सकते हो, क्योंकि फ़िरौन भी नबियों के मतलब ज़माने का आदमी ही था जो कि अपने आप को खुदा मानता था। फ़िरौन एक ऐसा शख्स था भाई जो मतलब खुदा होने का दावा करता था और जो कि अल्लाह को बिल्कुल भी नहीं पसंद था। अल्लाह सिर्फ एक है, ये पूरे मुसलमान को पता है, मतलब सारे मुसलमानों को पता है कि अल्लाह सिर्फ एक है। और अल्लाह के बाद अगर कोई है तो वो है हमारे प्यारे nabi muhammad रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि उनका जो मर्तबा है, अल्लाह ने फरमाया साफ साफ भाई कि अगर जो nabi का नहीं हुआ, मेरे प्यारे nabi का नहीं हुआ, muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं हुआ, वो मेरा भी नहीं हुआ। तो अल्लाह के बाद अगर सबसे बड़ा किसी का मर्तबा है तो वो है मेरे प्यारे nabi का। ये कब्रों की आप भी ज़ियारत कर लो भाई, हम भी आ गए हैं यहाँ पे देखने के लिए। ये देखो, और जो वो मस्जिद बन रही है भाई, आपको दिख रहा होगा, ये देखो थोड़ा सा मीनार दिख रहा है, वो बहुत पुरानी बहुत पुरानी मतलब 800-900 साल पुरानी मस्जिद है। वहाँ पर जो मतलब अल्लाह के वली थे मुजद्दिद अल्फ़सानी, उन्होंने वहाँ पे नमाज़ अदा की थी। नमाज़ अदा करने के बाद वो बाहर आए होंगे तो उनको पता चला था कि यहाँ पे मतलब नूर ज़ाहिर हो रहा था। तो उन्होंने बताया था कि यहाँ पे भाई पैगम्बरों की मतलब कब्रें हैं, अल्लाह के जो नबी हैं उनकी कब्रें हैं। इन कब्रों को देखकर भाई आपके जहन में यही बात आ रही होगी कि क्या ये सच है या झूठ है। देखो, मैं तो ये नहीं बोल सकता कि मतलब ये नबियों की कब्रें नहीं है, और ना ही मैं ये दावे के साथ बोल सकता हूँ कि ये नबियों की कब्रें हैं। बट इतना जानता हूँ भाई, लोग बताते हैं, गूगल पे सर्च किया, और जो बड़े बड़े मतलब और भी लोग हैं जो मतलब मौलाना है या और भी लोग हैं, वो बताते हैं कि यहाँ पे नबियों की कब्रें हैं। ना ही मैं ये बोल सकता हूँ कि मतलब यहाँ पे कब्रें नहीं हैं, और ना ही मैं दावे के साथ ये बोल सकता हूँ कि यही नबी की, यही मतलब नबियों की कब्रें हैं। लेकिन ये बात है कि यहाँ पे कब्रें नबियों की हैं। पहले ये ऐसा नहीं था भाई, मतलब फ़र्श नहीं था, ये पक्के नहीं थे, बट जैसे जैसे धीरे धीरे मतलब दिन बढ़ते गए, तब्दीली होती गई, वैसे वैसे चारों तरफ दीवार मतलब घेर दिया गया, उसके बाद कब्रों को पक्का कर दिया गया, उसके बाद नीचे फ़र्श बना दी गई। तो ऐसे ऐसे धीरे धीरे मतलब तब्दीली हो गई। और मैं ये दावे के साथ नहीं बोल सकता भाई कि यहाँ पे नबियों की कब्रें नहीं हैं या नबियों की कब्रें हैं, क्योंकि मैं गुनहगार नहीं होना चाहता अल्लाह का। बाकी जो सब लोग बोलते हैं वही मैं आपको दिखाने के लिए आया हूँ।
और अभी मैं यहाँ से भाई चलने की कोशिश करूँगा, क्योंकि यहाँ पे मतलब काफ़ी टाइम हो गया आके मेरे को यहाँ के बारे में पता किया, उसके बाद आपको भी बताया, मैं खुद देखा आके। और यहाँ आपको भाई कैसा लगा ये वीडियो बताना ज़रूर कमेंट में, क्योंकि ये कहाँ तक सच है कहाँ तक झूठ है, ये भाई बहुत पुरानी बातें हैं, बहुत सी मतलब बहुत हज़ार साल पुरानी बातें हैं, छः हज़ार साल मतलब आप समझते होंगे कि मतलब कितनी पुरानी बातें हैं। और ज़्यादातर मतलब ज़्यादातर ने हंड्रेड वन परसेंट भाई गूगल पे मैंने सर्च किया, लोगों से पूछा, बहुत सारी वीडियोस देखी,
तो मतलब हर जगह यही पता चला है कि ये नबियों की कब्रें हैं। तो उम्मीद है भाई आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो भाई ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो और लोगों तक पहुंचा दो, और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं ऐसे ही एक और अच्छे ब्लॉग के साथ। आज के लिए बस इतना ही। See you in the next vlog guys.